IPL 2024 की शुरुआत में भी एक महीने से भी लगभग कम समय बचा है। उससे पहले ही BCCI की ओर से इस बड़े टूर्नामेंट को लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। खबरों की माने तो IPL 2024 का शेड्यूल भी पूरा तय हो गया है। हालांकि अब BCCI ने हाफ शेड्यूल को रिलीज़ भी कर दिया है, लेकिन जल्द ही पूरे शेड्यूल को भी रिलीज़ किया जाएगा। IPL को लेकर दुनिया भर में ज़बरदस्त क्रेज देखने को मिलता है, जिसका श्रेय फॉर्मेट में उम्दा बल्लेबाजी करने वाले कुछ प्लेयर्स को भी जाता है। IPL जैसे टूर्नामेंट में कुछ बल्लेबाज बहुत कम समय में खेल को पूरी तरीके से बदल सकते हैं और ओपोनेंट को उनके हमले से उबरने के लिए बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। जब कोई भी बल्लेबाज टी ट्वेंटी पारी में शतक लगाता है तो उसकी टीम के लिए खेल में आगे निकलना बहुत आसान हो जाता है। खासतौर पर अगर ये शतक बहुत तेज़ गति से आए तो टीम की जीत की संभावना और भी बढ़ जाती है। इस वीडियो में हम आपको IPL लीग के इतिहास में अब तक के सबसे तेज शतकों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें टॉप पाँच खिलाड़ियों की सूची आपके साथ शेयर की जाएगी, तो वीडियो पूरा देखें। इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर एबी डिविलियर्स और डेविड वार्नर आते हैं। एबी डिविलियर्स और डेविड वार्नर केवल तिरालीस गेंदों में शतक के साथ इस मामले में पांचवें नंबर पर आते हैं। एबी डिविलियर्स ने IPL 2016 में गुजरात लॉयंस के खिलाफ बावन गेंदों पर एक सौ उनतीस रन बनाए थे, जिसमें उन्होंने बारह छक्के और दस चौके लगाए थे। वहीं दूसरी ओर डेविड वार्नर ने केवल 59 गेंदों पर 10 चौके और 8 छक्कों की मदद से 126 रन बनाए थे, जिसमें एसआरएच को 2017 में केकेआर के खिलाफ 48 रन की जीत मिली थी। डेविड वार्नर अभी भी IPL खेल रहे हैं, जबकि एबी डिविलियर्स इस फॉर्मेट से संन्यास ले चुके हैं। साउथ अफ्रीका के दिग्गज क्रिकेटर एबी डिविलियर्स के IPL करियर की बात करें तो उन्होंने इस फॉर्मेट में कुल 184 मैच खेले हैं। इस दौरान उन्होंने 170 पारियों में पाँच हज़ार एक सौ बासठ रन बनाए हैं। IPL में उनके नाम तीन बेहतरीन शतक भी दर्ज हैं। उनका स्ट्राइक रेट IPL में 150 के पार रहता था। उन्होंने 2008 में दिल्ली की ओर से खेलते हुए अपना पहला IPL मैच खेला था। वहीं 2021 में कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ आरसीबी की ओर से खेलते हुए उन्होंने इस फॉर्मेट में अपना आखिरी मुकाबला खेला था। चौथे पे आते हैं एडम गिलक्रिस्ट। एडम गिलक्रिस्ट ने IPL के उद्घाटन सत्र में बयालीस गेंदों में शतक लगाया था। उस दौरान डेक्कन चार्जर्स की टीम मुंबई इंडियंस के खिलाफ 20 ओवर में 155 रनों का पीछा कर रही थी और टीम के तत्कालीन कप्तान एडम गिलक्रिस्ट ने 12 ओवर में ही अपनी टीम को मैच जिता दिया था। डीसी ने यह मैच बड़े आराम से 10 विकेट से जीत लिया था। उस हार को शायद ही कोई मुंबई इंडियंस का फैन भूल सकता हो। ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज पूर्व सलामी बल्लेबाज और विकेटकीपर एडम गिलक्रिस्ट के IPL करियर की बात करें तो उन्होंने 2008 से लेकर 2013 तक ही IPL में भाग लिया। इस दौरान उन्होंने 80 मैच भी खेले। इन 80 मैचों में लगभग 140 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने 2070 रन भी बनाए। इस फॉर्मेट में उनके बल्ले से दो शानदार सेंचुरीज भी देखने को मिली थी। उनकी ही कप्तानी में 2009 में IPL सीजन में डेक्कन चार्जर्स की टीम टूर्नामेंट का खिताब भी जीती थी। तीसरे पर हैं डेविड मिलर। डेविड मिलर ने IPL 2013 में आरसीबी के खिलाफ अपनी शानदार 101 रनों की पारी में केवल 38 गेंदों की मदद से सेंचुरी लगाई थी। उस मैच में आरसीबी ने पंजाब के खिलाफ 191 रनों का लक्ष्य रखा था और दूसरी पारी में एक समय पर आरसीबी जीत की स्थिति में भी थी, क्योंकि पंजाब ने केवल चौसठ रन पर चार विकेट गंवा दिए थे।
दसवें ओवर से मिलर ने शानदार पारी खेलकर पंजाब को केवल 18 ओवर में ही छह विकेट के नुकसान पर जीत हासिल करवा दी। साउथ अफ्रीका के विस्फोटक बल्लेबाजों में से एक डेविड मिलर ने IPL में खूब नाम कमाया है। उन्होंने अभी तक IPL में पंजाब किंग्स, राजस्थान रॉयल्स और गुजरात टाइटंस के लिए भी कई बड़ी पारियाँ खेली हैं। IPL में खेले अपने 121 मुकाबलों में लगभग 140 के स्ट्राइक रेट से उनके नाम सत्ताईस रन है। इस दौरान उनके बल्ले से एक शानदार शतक के साथ 12 हाफ़ सेंचुरीज भी फैंस ने अपने आँखों से देखी है। दूसरे नंबर पर आते हैं यूसुफ पठान। इस रिकॉर्ड सूची में भारतीय खिलाड़ियों में केवल यूसुफ पठान ही इस लिस्ट में आते हैं। उन्होंने 2010 में मुंबई इंडियंस के खिलाफ केवल सैंतीस गेंदों में शतक लगाया था, जो उस समय का सबसे तेज शतक था। इस मैच में राजस्थान रॉयल्स दो दो सौ तेरह रनों के बड़े लक्ष्य का पीछा कर रही थी और यूसुफ ने आउट होने के तक मैच में भी यह टीम बनी हुई थी, लेकिन बाद में राजस्थान ने 20 ओवर में 208 रन, सात विकेट के नुकसान पर बनाकर चार रन से मैच को गंवा दिया। इंडियन दिग्गज क्रिकेटर यूसुफ पठान के IPL करियर की बात करें तो उन्होंने IPL में कुल एक सौ चौहत्तर मैच खेले। इस दौरान उनके बल्ले से 142 के स्ट्राइक रेट से बत्तीस रन निकले। उन्होंने IPL करियर में एक शतक और तेरह अर्धशतक भी अपने नाम किए। बॉलिंग में भी उनकी काफ़ी योगदान रहा। बतौर गेंदबाज उन्होंने एक सौ चौहत्तर मैचों में बयालीस विकेट लिए। और पहले पर आते हैं क्रिस गेल। क्रिस गेल के नाम IPL में सबसे तेज शतक लगाने का रिकॉर्ड है। IPL 2013 के एक मैच में पुणे वॉरियर्स के खिलाफ गेल ने छाछठ गेंदों पर एक रनों की तूफानी पारी खेली थी। गेल ने अपनी इस यादगार पारी में सत्रह छक्के और तेरह चौके लगाए थे। बाएँ हाथ के इस बल्लेबाज ने अपने शानदार पारी के दौरान केवल तीस गेंदों में ही तीन अंकों का आंकड़ा छू लिया था। गेल के शतक की मदद से आरसीबी ने 20 ओवर में दो रन बनाए थे, पाँच विकेट खोकर। बदले में पुणे की टीम नौ विकेट खोकर 133 रन ही बना सकी और 130 रनों से उस मैच को हार भी गई थी। वहीं उनके IPL करियर की बात करें तो क्रिस गेल ने लगातार दो IPL सीज़न में 608 और 733 बनाने के बाद IPL 2011 और 12 दोनों में ऑरेंज कैप जीता। गेल ने IPL 2012 और 13 में 733 और 708 रन बनाए। कोई भी अन्य बल्लेबाज लगातार दो सीज़न में 700 के पार जाने में कामयाब नहीं हुआ है। हालाँकि क्रिकेटर का इतना महान रिकॉर्ड होने के बावजूद भी आरसीबी की टीम ने उन्हें स्क्वाड से बाहर कर दिया, जिसके बाद क्रिस गेल को अपना आखिरी IPL 2021 में पंजाब की ओर से खेलना पड़ा था।